वेलकम बेग तो माई चैनल फ्रेंज आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगर आप भी देली मुंबाई गोवा पुने अगर आप भी घुमके बोर उचुके तो आप एक चीपेस्ट फ्लाइटिकेट बुक करें बैंकोग के लिए तो फ्रेंज आज के इस वीडियो म अगर उसको भी प्रेस करना ना गुले अगर आप डैली से अगर आप फ्लाइटिकेट बुक करते हैं बैंकोग के लिए तो फ्रेंज आपको फ्रेंज पढ़ेगा शे अजार नौसो रुपय के आसपास यानि की 6,900 रुपीज के आसपास आपको बात करते हैं मुंबाई की अगर आप मुंबाई से बैंकोग की टिकेट बुक करते हैं तो आपको प्राइस आएगा 7,600 रुपई यानि की 7,600 रुपीज अगर आप फ्लाइट की टिकेट बुक करते हैं मुंबाई से बैंकोग के लिए तो फ्रेंज अब हम बात करते हैं अगर आप कोलकाता से की तो वह आएगी 5500 यानी की साड़े 5,000 रुपए आएगा फ्रेंट्स तो इसले फ्रेंट्स मैं आपको तीन जगा के रेट बताया हूं इस देली के मुंबई के और कॉलकाता के तो इन तीनों में सबसे चीपेस टिकेट बैंकॉक के लिए आपको पड़ेगी कॉलकाता से 5500 इस फ्रेंट्स घड़ भी सकता ये बढ़ भी सकता ये मैं इंडियनेट से देखे बता रहा हूं तो फ्रेंट्स मैं आपको सज्जेस करूँगा कि अगर आप बीक बैंकॉक जाएं तो आप जो फ्लाइट की टिकेट बूप करें वह हमेशा आप कैलकेता साही करें फ्रेंट से भी कम यानी की 4,000 रुपीज के आज पास एक रिश्या की फ्लाइट जाती है और काता से बैंकॉक के लिए तो फ्रेंट्स इसमें एक टॉंसन कंडिशन लिखा रहता है कि आपका जो बैगेज होना चाहिए वह हैंड बैगेज अना चाहिए लगेज नहीं रहना चाहिए और हैंड बैगेज शायद मेरे ख्याल से 7 kg से 9 kg तक क्या ही वाली ड़ता है और अगर आप इंडी को या फिर स्पाइस जेट बुक करते हैं तो उसकी जो फ्लाइट की टिकेट आस पास आती है वह 5,500 डूपीज के आस पास आती है उसमें आपको ये बेनिफित मिलता है कि आ आप लेके जा सकते हैं और बड़ा लगेज भी लेके जा सकते हैं तो फ्रेंट्स आप कोई भी टिकेट बुक करें उससे पहले आप उसका टंसें पढ़ें उसकी गंडिशन परलें उसके बात फ्लाइट गुंगत बोकेर पर आन्पनीट बात ये भी एक कि अगर आप बैंक गोने के लिए तो एंडियन के लिए फ्री ँराइल ऐ यानि कि आपके ली वो वीजा नहीं लगेगा बीना वीजा की वहां पर जा सकते हैं अगर आप वीजा नहीं जाने ते क्या होता तो उसका लेंक डिस्क्रिप्षिन में दे दूंगा आप वहां से जाकर देख सेट तो फ् सब्सक्राइब करते बगल में बल ऐकन होगा उसको भी प्रेस करना ना बूले